हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। एक वीडियो आ चुकी है, जाके देख लीजिएगा, जहाँ पर एक महीने पहले वीडियो बनाई थी। 44% के रिटर्न आपकी हाथों में सजे सजा के यहाँ पर मिलते हुए नजर आए हैं। अब हम यहाँ पर हमेशा की तरह हमने एक Option trading की एक क्लासेस टाइप में कह लीजिए, या डेली मार्केट में क्या हो रहा है, किस तरीके से हम पैसा बना सकते थे Option में, वो मैं आपको यहाँ पर बताते हुए नजर आता हूँ कि यहाँ पर कॉल लेना चाहिए था, पुट लेना चाहिए था, या दोनों यहाँ पर बनते हुए नजर आ रहे थे। कल पार्ट वन था, आज पार्ट टू है। तो Options trading ओके होती क्या है, कैसे कर, ये बहुत सारे कंफ्यूजन में डालते हैं ओके। और मैंने एक से दो साल ऑप्शंस को छुआ भी नहीं, जस्ट because इतनी सारी नेगेटिविटी, जस्ट because वो नेगेटिविटी कहीं ना कहीं सच भी थी, जस्ट because बहुत सारे पता चीजें बताते हैं, ATM, OTM, ITM, okay, और ये जाएगा तो तब प्रॉफिट होगा, वो जाएगा तब प्रॉफिट, वो सब एक चीजें हैं, एक्चुअल चीजें हैं, बट स्टिल वो हमारे काम की चीजें नहीं है। हमें यहाँ पर टेक्निकल की नॉलेज होनी बहुत जरूरी है ओके, हमें प्राइस एक्शन की नॉलेज होनी बहुत जरूरी है। अगर आपको ये चीजें आती है, याद रखिए आप हर एक मार्केट से पैसा निकाल के आए, लेके आएंगे, चाहे कुछ भी हो। तो यही आज का दिन था। अगेन कल कैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि किस कैसे दो घंटे में यहाँ पर एक नौ रुपये, नौ रुपये वाला स्टॉक्स किस तरीके से नाइन्टी सिक्स रुपीज पे यहाँ पर जाके Option बंद होता हुआ नजर आया था। और यहाँ पर देखिए कल Dow Jones अगर आप यहाँ पर देखोगे तो Dow Jones यहाँ पर पॉजिटिव बंद हुआ था, बट हमारे जो मार्केट थे उसने ये पॉजिटिविटी कल ही दिखा दी थी, पहली बात। तो उस वजह से हमारी मार्केट आप देखोगे तो हमारी मार्केट थोड़ी सी ऊपर की तरफ खुलती हुई नजर आई थी। <clears throat> यहाँ पर मैं निफ्टी का एक बार चार्ट ले लेता हूँ ताकि आपको यहाँ पर समझ में आए। तो यहाँ पर देखिए मार्केट हमारी ओपन होती हुई दिखाई दी थी लगभग एटीन टू फिफ्टी के आसपास, और क्लोज के यहाँ कहाँ हुई है वन जीरो फाइव के आसपास। तो अच्छी खासी यहाँ पर आज के दिन में गिरावट होती हुई नजर आई है। इस चीज को आपको क्या समझना है, समझ के लेना है। तो यहाँ पर जब मार्केट ऊपर थी उस टाइम एक अपॉर्चुनिटी बनी थी ओके, किस चीज की, बाइंग करने की। और जब यहाँ पर मार्केट नीचे आई थी उस टाइम भी आपको अपॉर्चुनिटी मिली थी सेल करने की। तो क्या सेल किया जा सकता था, क्या बाई किया जा सकता था, वो मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। और मैंने एग्जैक्टली क्या किया और क्या करना चाहिए था वो मैं सारी की सारी बातें आपके सामने शेयर करूंगा। तो सबसे पहले हमेशा की तरह मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब भी आप मार्केट को देख रहे हो ओके, तो ट्रेडिंग करते हैं तो हमेशा फाइव और फिफ्टीन मिनट्स, ये तो कैंडल्स होती है ना, इन दो कैंडलों पे आपको क्या रखनी होती है, यहाँ पर नजरें रखनी होती है। आपको पाँच मिनट पे ध्यान देना है और आपको पंद्रह मिनट पे ध्यान देना है। अगर आप पाँच और पंद्रह मिनट की कैंडल पे ध्यान देते हो तो आप अच्छा खासा पैसा यहाँ पर बनाते हुए नजर आओगे। सबसे पहली बात किसी ने शायद बताई ना हो, बट मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ।
तो हुआ क्या था आज के दिन में, आज के दिन में यहाँ पर देखिए ये पुट है और ये क्या है, ये है कॉल। ओके, और इसी तरीके से जब हम यहाँ पर ट्रेडिंग करते हैं तो इसी तरीके से यहाँ पर BUYING-SELLING होती है, यहाँ पर कॉल की सेलिंग होती है, बाइंग, बाइंग होती है और यहाँ के पर पुट की बाइंग होती है। तो किस तरीके से आप कर सकते हो, तो यहाँ पर देखिए आज के दिन मार्केट ऊपर गई, ओके, बिल्कुल ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा नीचे आई। एक अपॉर्चुनिटी मुझे यहाँ मिली थी मॉर्निंग में, जो मैंने टू बी वेरी फ्रैंक, क्योंकि मैं भी नया नया यहाँ पर ट्रेड कर रहा हूँ ऑप्शंस में, तो मैंने डर के मारे यहाँ पर पोजीशन नहीं ली। क्यों, मुझे यहाँ पर पता था कि यहाँ पर ऊपर जाएगा और मेरा टारगेट भी फिक्स था, मुझे टेक्निकल पता है, तो मुझे टा, मेरा टारगेट देखिए मैंने यहीं पर ही रख रखा था कि यहाँ पर आएगा चुपचाप मैं एग्जिट कर दूंगा। और ये कितने पॉइंट थे, हंड्रेड पॉइंट से अगर मैं शुरू करता हूँ, ओके, या वन ज़ीरो फोर से शुरू करता हूँ तो ये वन ट्वेंटी एट पॉइंट थे। बट अगर मेरे को ट्वेंटी पॉइंट्स भी यहाँ पर मिल जाते, ट्वेंटी पॉइंट्स का मतलब क्या है, ट्वेंटी पॉइंट्स का मतलब है अगर मैं यहाँ पर दो लॉट भी लेता जो कि टेन थाउजेंड रुपीज़ के अप्रोक्सीमेट आते, और मुझे यहाँ पर कितना प्रॉफिट होता, ट्वेंटी मल्टीप्लाई फिफ्टी मतलब आपका थाउजेंड रुपीज़ और मतलब टू थाउजेंड रुपीज़ दो लॉट पे मुझे यहाँ पर प्रॉफिट हो चुका होता। बट मैंने नहीं लिया और मैंने आ, ये अपॉर्चुनिटी मिस कर दी, टू बी वेरी फ्रैंक। अब अपॉर्चुनिटी क्या आई, अब मुझे अपॉर्चुनिटी मिली थी सेल साइड पे, मतलब पुट साइड पे मुझे अपॉर्चुनिटी मिली थी। कैसे मिली थी, तो मैं मार्केट को वॉच कर रहा था, बहुत टाइम तक कुछ भी नहीं आया। मैंने अपने आप, मैं अपना ग्रुप आपको कभी दिखाऊंगा या आप कभी ग्रुप में मेरे ऐड होंगे Whatsapp group पे, तो मैंने यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मैंने डाला भी था। आज मार्केट अभी साइडवेज है, कुछ यहाँ पर मूवमेंट नहीं हो रहा है। और कैसे नहीं हो रहा था यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक ही रेंज में चीज़ें चल रही थी, ओके। और मुझे वेट था किसका, इस रेंज के टूटने का, और मुझे बहुत यहाँ पर कन्विक्शन लग रहा था कि ये रेंज टूटेगी और चीज़ें नीचे आती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पर मैंने एक, आ, एक लॉट पे ही ज़्यादा खेल ज़्यादा खेला नहीं, क्योंकि मार्केट में कुछ भरोसा नहीं था आज के दिन में। यहाँ पर ओके, यहाँ पर जैसे ही ये देखिए एक डब्लू पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा था, और मैंने यहाँ पर इसके आसपास मैंने शायद एंट्री ली थी, और एंट्री लेने पर यहाँ पर मैंने एग्जिट भी कर दिया था। तो थोड़ा सा प्रॉफिट लेके ही मैंने यहाँ पर एग्जिट कर दिया था, और अच्छा खासा सात आठ परसेंट का यहाँ पर ये प्रॉफिट था, तो अच्छी बात है, ओके। और यहाँ पर देखे तो कुछ ही देर में, और कितनी देर में, जैसे ही एंट्री ली वैसे ही पैसा बना और चुपचाप बेच के निकल गए। फिर मेरे को लग रहा था कि मुझे यहाँ पर एक ट्रेड दोबारा लेना चाहिए, बट मैंने यहाँ पर ट्रेड लिया नहीं। मैंने कि आज के लिए बहुत है, क्योंकि मार्केट का कुछ पता नहीं चल रहा क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। और यहाँ पर ये ट्रेड किस बेसिस पे लिए जाते हैं, मुझे यहाँ से कैसे कंफर्म हुआ, मुझे यहाँ पर कंफर्म कंफर्मेशन क्यों नहीं मिला, यहाँ पर कंफर्मेशन क्या कैसे मिल गया कि आज चीजें नीचे जा सकती है, ओके। ये चीजें आपको सीखनी पड़ेगी, ओके। मैं यहाँ पर आपको खुल के नहीं बता पाऊंगा, बट मेरी एक क्लासेस चलती है, ओके, जहाँ पर मैं पूरा का पूरा एक तो फंडामेंटल एनालिसिस, रिसर्च और टेक्निकल के बेसिस पे आपने देखा ही है किस तरीके से स्टॉक्स देता हूँ, वो चलते हुए नजर आ रहे हैं। और सेम यहाँ पर ऑप्शंस भी उसी तरीके से काम करता हुआ नजर आता है। ऑप्शन सीखना है केवल टेन थाउजेंड रुपीज फीस है। अगर ये कोर्स पूरा सीखना है फिफ्टीन थाउजेंड और ऑप्शन प्लस में ये पूरा कोर्स, ये पूरा ट्रेडिंग सीखना है तो यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज की फीस है।
Whatsapp group में ऐड होना है तो थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ की फीस है। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कांटेक्ट कर लीजिए। आपको मैं यहाँ पर पूरा बताऊंगा। और याद रखिए, इस कोर्स को करने के बाद जब आप निकलोगे तो आप इन्वेस्टिंग में, स्विंग ट्रेडिंग में, एज वेल एज यहाँ पर ऑप्शंस में यहाँ पर परफेक्ट होकर निकलेंगे। और याद रखिएगा कि यहाँ पर से गिरावट होनी थी वो तय कैसे था, ओके, और यहाँ पर आपको पुट खरीदना था वो तय कैसे था, ओके, और बार बार पुट अपॉर्चुनिटी, यहाँ पर भी एक अपॉर्चुनिटी दी, यहाँ भी अपॉर्चुनिटी दी, यहाँ पर भी अपॉर्चुनिटी दी, और उस अपॉर्चुनिटी को कैसे ग्रैब करके यहाँ पर आप पैसा बना सकते थे। अगर आप नौ बजे से साढ़े तीन बजे तक एक्टिव रह सकते हो, छः साढ़े छः घंटे, तो इसमें मल्टीपल मतलब तीन से चार बार यहाँ पर ट्रेड लेके, और तीन से चार बार क्या, एक बार यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिली थी, एक यहाँ दो तीन चार पाँच, पांच अपॉर्चुनिटी थी, और पांच अपॉर्चुनिटी में अच्छा पैसा। और मुझे पता है मेरे टारगेट क्या थे, मेरे टारगेट शुरू से ही यहाँ पर 175 के थे, 5 मिनट के चार्ट पे, और मेरा एक 2 मिनट का चार्ट और था, उसके बेसिस पे मेरे टारगेट ही थे जो मुझे यहाँ पर स्टार्टिंग में ही मिल गए थे। जब आप मैं बता रहा था कि यहाँ पर मैं इसके आसपास मैंने एग्जिट कर दिया था, तो वो इसी बेसिस पे किया था। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एग्जिट किया था तो वो इसी बेसिस पे यहाँ पर एग्जिट किया था। तो ये चीज़ें अगर आपको सीखनी है तो यहाँ पर कोर्स ज्वाइन करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, आपको खुद मोटिवेट भी होना पड़ेगा। और याद रखिए बहुत अच्छी चीज़ है, लॉस होता है नो डाउट, बट अगर एक बार सीख जाओगे तो डेली प्रॉफिट करके निकलोगे, लॉस एक भी दिन करके नहीं निकलोगे। बट इसमें आपको क्या चाहिए, सब्र चाहिए, पेशेंस चाहिए, क्योंकि ट्रेड तुरंत ही मार्केट में खुलती साथ ट्रेड नहीं लेना है, क्योंकि यहाँ पर ढूंढना पड़ता है ट्रेड, वेट करना पड़ता है, एकदम चीते की निगाह या कह लीजिए बगुले की जो निगाहें होती है ना, उसकी तरह हमें पेशेंस की तरह यहाँ पर देखना पड़ता है। और उसके बाद जब आप हिट करोगे तो याद रखिए अच्छा खासा यहाँ पर आपको ट्रेड मिलता हुआ नजर आएगा और आपके पैसे यहाँ पर बनेंगे। तो देखिए सी भी खोल रखा था 250 का, पुट भी खोल रखा है 250 का, और उस दोनों के बेसिस पे यहाँ पर काम चल रहा है। और दोनों बेसिस पे यहाँ पर देख देख के, दोनों को देख के, प्लस में यहाँ पर निफ्टी के चार्ट को देख के यहाँ पर क्या हो रहा है, पैसे बन रहे हैं। देखिए यहाँ पर टूटा, यहाँ पर आया, यहाँ पैसे बने, फिर ये टूटा, फिर यहाँ पैसे बने। इस तरीके से आपको क्या करना है, यहाँ पर चीजों को सीखना है। तो BUYING-SELLING की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। इन वीडियोस पे यहाँ पर आप कॉल कर लीजिए, नंबरों, इन नंबरों पे कांटेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर ये सारी की सारी जानकारी ले लीजिए कोर्स से रिलेटेड और हर एक चीज़ से रिलेटेड। प्लस में यहाँ पर मोल्टेक टेक्नोलॉजी वीडियो देखिए और जितना हो सके सपोर्ट करिए। Thank you so much, God bless.